Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो आपकी जून 2023 की hall ticket है वो आपकी 15 से 20 दिन पहले अपडेट कर दी जाती है। तो IGNOU की तरफ से आपका जो hall ticket है उसका अपडेट आ चुका है और आपकी hall ticket को कल अपडेट कर दिया गया है। वैसे आपको पता होगा इसके बारे में, लेकिन मैं आपको फिर भी एक अपडेट दे देता हूँ। तो ये आपकी hall ticket का नोटिफिकेशन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा और यहाँ से आकर आप अपनी hall ticket को डाउनलोड कर सकते हो। Hall ticket को डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो काफ़ी सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पर अपना एनरोलमेंट नंबर देना है और अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। बस इतना ही करना है और आपकी hall ticket आपके पास आ जाएगी, डाउनलोड हो जाएगी। और आपको उसको डाउनलोड करके जो बातों का ध्यान रखना है वो मैं अब आपको बता देता हूँ। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है, जब आपकी hall ticket आपके पास आ जाएगी तो ये आपकी hall ticket कुछ ऐसी दिखती है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो आपके जो एग्ज़ाम की टाइमिंग है, एग्ज़ाम का जो सेशन है, वो सब आपको यहाँ पर मिलेगा। जो डेट है, आफ्टरनून सेशन में है, मॉर्निंग सेशन में है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिख रही होगी। तो यहाँ से आप अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उसी के अकॉर्डिंग आपको एग्ज़ाम देना है, बाकी कहीं से और आपको नहीं देखना है। आपको केवल यहीं से आपकी एग्ज़ाम की जितनी भी डेट है, टाइमिंग है, वो यहीं से देखनी है। तो सबसे पहली बात तो ये, अब आपको आपकी डेट शीट को भी देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आपकी जो डेट शीट जो आपकी hall ticket में दी गई है यही आपकी फाइनल डेट शीट है और यहीं से आपको आपका एग्ज़ाम देना होगा। और अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ की जो आपको ध्यान रखनी है hall ticket के बारे में। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है कि जो आपकी hall ticket है उसका आपको प्रिंट आउट ज़रूर निकलवाना है। अगर आप ये सोच रहे हो कि आप फ़ोन में अपना hall ticket रख के एंट्री कर सकते हो, तो देखिए hall ticket आपके पास प्रिंट आउट के फॉर्म में होनी चाहिए, आपके पास आपकी hall ticket की हार्ड कॉपी होनी चाहिए, तभी आपको आपके एग्ज़ाम सेंटर पर या फिर एग्ज़ाम हॉल में एंट्री दी जाती है। अगर आपके पास आपके प्रिंट आउट नहीं है hall ticket का तो शायद आपको एंट्री ना दी जाए। तो इसलिए मेक श्योर ज़रूर करना है कि आपके पास आपकी hall ticket का प्रिंट आउट ज़रूर हो। और दूसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि आपको आपके एग्ज़ाम सेंटर पर 30 मिनट पहले, आपके एग्ज़ाम शुरू होने के 30 मिनट पहले एटलीस्ट वहाँ पर पहुँचना होगा, ताकि बाद में आपको एग्ज़ाम हॉल ढूँढने में या फिर कोई भी और प्रॉब्लम ना हो, तो आपके पास टाइम हो आपके एग्ज़ाम हॉल ढूँढने का या फिर वहाँ पर सीट अरेंजमेंट देखने का। तो इसीलिए आपको 30 मिनट पहले एटलीस्ट वहाँ पर पहुँचना होगा। दूसरा ये है कि आपको आपके पास आपका फ़ोन नहीं होना चाहिए आपके एग्ज़ाम के दौरान। अगर आपके पास आपका फ़ोन है तो आप उसको या तो सबमिट करवा सकते हो आपके जो टीचर्स होंगे वहाँ पर उनके पास, या फिर आप अपना फ़ोन मत ले जाना, क्योंकि एग्ज़ाम हॉल में आपका फ़ोन अलाउड नहीं होता है। और जो लास्ट है वो ये है कि आपको आपकी hall ticket पर किसी भी तरह का कोई भी पेन का यूज़ नहीं करना है। अगर आप अपनी hall ticket पर पेन का यूज़ करते हो तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि hall ticket पर आपको पेन का यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पर enrolment number, program code, exam centre code, सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है। तो इसीलिए यहाँ पर पेन का यूज़ आप ना ही करो तो बेटर है। इसीलिए आपको यहाँ पर पेन का यूज़ नहीं करना है। और बाकी जो फर्दर गाइडलाइन है वो नीचे आपको दी गई है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। लेकिन जो मेन चीज़ें थी, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी, वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हैं। अगर आप ये नीचे पढ़ना चाहो तो आप पढ़ सकते हो। बाकी यहाँ पर ये जो डेट दी गई है इसी के अकॉर्डिंग आपको एग्ज़ाम देना है, इसी के अकॉर्डिंग आपकी सारी टाइमिंग यही रहेगी। बाकी कहीं से आपको कुछ नहीं देखना है, ना ही डेट शीट में से, ना ही कहीं ऑनलाइन कहीं से कुछ देखना है। यही आपकी जो फाइनल डेट है वो रहेगी। तो ये अपडेट मुझे आपको आज की वीडियो में देनी थी। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इस तरह की IGNOU से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और अपडेट के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.